नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। जैसा कि हम सभी जानते हैं, जो फोर ईयर का BED प्रोग्राम शुरू होने की बात कही जा रही थी, उसको लेकर एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें कि उन्होंने कहा है कि जल्द ही वो four year integrated programme start करेंगे, जिसका नाम है integrated teacher education programme ITEP। और ये जो फोर ईयर का Integrated प्रोग्राम होने वाला है, इसके लिए पहले एंट्रेंस टेस्ट होगा, जिसको जो क्वालिफाई करेंगे उनका एडमिशन कुछ सिलेक्टेड इंस्टीट्यूशन में होगा। सारी चीज़ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और जो ये पीडीएफ है इसका लिंक भी मैं आपको अपने Telegram Channel पर दे दूंगा। आप Telegram Channel पर जा कर के वहाँ से इस पीडीएफ को डिटेल में पढ़ सकते हैं। Telegram Channel के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आने वाले समय में जो दो साल का BED कोर्स हुआ करता था उसको बंद कर दिया जाएगा और उसकी जगह ये चार साल का Integrated Teacher Education Programme है वो शुरू किया जाएगा। और इसके लिए एनटीए ने तैयारी भी कर, शुरू कर ली है। इस साल जो एडमिशन होंगे इसमें उसके लिए एंट्रेंस टेस्ट एनटीए करवाने जा रही है। इसके साथ साथ जैसा कि हम सभी जानते हैं, दो साल का जो BED स्पेशल हुआ करता था उसको तो बंद कर ही दिया गया है। अभी रिसेंट में क्या है कि जो दो साल का BED प्रोग्राम है जो जनरल सब्जेक्ट्स में होते हैं वो अभी कंटिन्यू है और आने वाले समय में भी वो कंटिन्यू रहेगा, लेकिन उसकी जो साथ में एक पैरेलल ये कोर्स अभी लाया गया है Integrated Teacher Education Programme. ये चार साल का होगा और इसमें जो लोग बच्चे जो ट्वेल्थ पास करते हैं, ट्वेल्थ पास करते ही आप इसमें अपीयर हो सकते हैं। इसमें आपको बस ध्यान रखना है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का, क्योंकि जब BED करते हैं तो हम BED किसी सब्जेक्ट में स्पेशलाइज्ड कोर्स होता है, तो जब आप सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे तो उस वक्त आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा कि कैसे आपको ये करना है। इसका बेनिफिट ये है कि जनरली अगर हम देखें कि अभी का सिनेरियो है तो उसमें थ्री तीन साल तो आपको ग्रेजुएशन में लग जाते हैं, प्लस दो साल जो है वो BED करने में लग जाते हैं, तो, तो टोटल पाँच साल आपके लग जाते हैं। लेकिन इस कोर्स से क्या है कि आपके चार साल लगेंगे और इसमें आपको ग्रेजुएशन प्लस जो आपका टीचर एजुकेशन प्रोग्राम है उस दोनों की डिग्री एक साथ आपको दे दी जाएगी। तो ये आपके लिए यहाँ पे बेनिफिट है। तो जो जो लोग तैयारी करना चाहते हैं वो एक बार इसको डिटेल में समझ लीजिए कि ये कैसे क्या होगा। कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं यहाँ पे, कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, उसको देख लीजिए। इसके लिए जो एंट्रेंस टेस्ट होगा, पहली बात वो सीबीटी होगा। सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है तेरह से लेकर के तीस अप्रैल के बीच स्टार्ट कर दिया गया है। तेरह से लेके तीस अप्रैल के बीच आप अप्लाई कर सकते हैं और ध्यान रहे कि तीस अप्रैल के बाद एप्लीकेशन नहीं लिया जाएगा। कुछ करेक्शन करना है तो दो से मई से लेके चार मई का के बीच का समय आपको दिया जाएगा, उसमें आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। एग्ज़ाम सेंटर जो है आपको जल्दी अनाउंस कर दिए जाएंगे last week of the May, और जो एडमिट कार्ड है वो भी आपको एग्ज़ाम से दो तीन दिन पहले ही मिलेगा। एग्ज़ामिनेशन डेट जो है वो बारह जून दो हज़ार चौबीस है, इसका आपको ध्यान रखना है। समय बहुत ही कम है आपके पास, और जो आंसर की वगैरह भी है उस वो इनकी वेबसाइट पर टाइम टू टाइम अपलोड कर दी जाएगी। ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे कुछ और भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिसको हम अभी देख लेते हैं। जो एग्ज़ाम पैटर्न रहने वाला है वो कैसे रहेगा इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। इसमें देखिए मेनली क्या है कि आपके कई सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे कि सेक्शन वन होगा, सेक्शन टू, सेक्शन थ्री, इसी तरीके से और भी है। इसमें बेसिकली सेक्शन वन में जो लैंग्वेजेस होंगे वो होगा, आपको कोई भी दो डिफरेंट लैंग्वेज जो है वो चूज़ करने पड़ेंगे और उसमें ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन होंगे जिसमें से आपको ट्वेंटी क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करने होंगे। सेक्शन टू जो है वो आ, कुछ स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स होंगे उससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसमें भी कुछ क्वेश्चंस डिफाइंड है कि कितने क्वेश्चन होंगे। सारी चीज़ें हम डिटेल में अभी आगे देख लेंगे। इसके अलावा सेक्शन थ्री जो होगा ये जनरल टेस्ट होगा, इसमें भी ट्वेंटी एट क्वेश्चंस होंगे, ट्वेंटी फाइव आपको अटैम्प्ट करने होंगे। इसी प्रकार Teaching एप्टीट्यूड से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चंस आएंगे, वो भी आपको अटैम्प्ट करने होंगे। तो इस तरीके से ये सेक्शंस, चार सेक्शंस रहेंगे। टोटल आपके वन सिक्सटी क्वेश्चंस ही आपको अटैम्प्ट करने हैं, वन एटी वन क्वेश्चंस में से आपको ध्यान रखना है। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे आपको ये पैटर्न दिखा रखा है। क्वेश्चन जो है वो एमसीक्यू बेस्ड होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप जो होता है, मीडियम तेरह लैंग्वेजेस में पेपर होगा, जो भी लैंग्वेज आप ऑप्ट करेंगे उस हिसाब से उसमें आप पेपर दे सकते हैं। सिलेबस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए जनरल टेस्ट के लिए क्या इन्होंने क्या रखा है कि general knowledge, current affair, general mental ability, numerical ability, quantitative reasoning, logical analytical reasoning, ये सारी चीज़ें रहने वाली हैं। Teaching एप्टीट्यूड में टॉपिक्स जो होंगे teaching of science, arts, mathematics, performing arts, languages, इनसे रिलेटेड सारी चीज़ें होंगी। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको यहाँ पे लिंक दे रखा है, आप इस लिंक से जो है वो रजिस्टर कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप पीडीएफ के थ्रू भी पढ़ सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको अपने Telegram Channel पर दे दूंगा, वहाँ से आप इसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा। ये देखिए यहाँ पे पूरा बता रखा है कि एग्ज़ाम पैटर्न कैसे होने वाला है, कैसे होने वाला है। Language one, language two, teaching aptitude, general test, उसके बाद domain specific subject one, two, three and इसी तरीके से है। और इसमें आपको कितने क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं ये भी आपको बता रखा है, ये इतने क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, इतने होंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई करिए। ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है, आप पीडीएफ डाउनलोड करके इसको पढ़ सकते हैं। नीचे यहाँ पे कुछ लैंग्वेजेस दे रखे हैं कि कौन-कौन से लैंग्वेजेस आपको ऑफ़र किए जाएंगे और नीचे फिर इसके आगे और हम बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इंस्टीट्यूशंस के नेम मिल जाएंगे जहाँ पे आप एडमिशन लेंगे। तो ये सारी चीज़ें आप डिटेल में डिस्कस कर लीजिएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, जल्द मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।